Hello friends, welcome to Get More Info YouTube channel. So आज हम cuet entrance exam जो रहता है इसका gk important questions रहेंगे, जो general test रहता है इसके लिए आपको टॉप 30 important questions मैं आपको इस video में बताऊंगी। अगर आप आफ्टर ट्वेल्थ किसी अच्छे कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में अगर आप ग्रेजुएशन कोर्स करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको cuet जो एंट्रेंस एग्जाम है ये आपको देना होता है। अब ऐसे में आप पीजी के लिए भी होता है, अभी हम यूजी की बात कर रहे हैं, तो cuet का जो general test है इसके लिए 30 top questions हैं। video को एंड तक देखिएगा, अगर आपने इस एग्जामिनेशन को दिया है तो आपको ये video काफ़ी हेल्प रहेगा, ये इंपॉर्टेंट questions रहेंगे और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे वो मैं आगे आपको video में बताती जाऊंगी, नोट डाउन कर लीजिएगा। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, इसमें सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है, अवंतिका किस शहर का प्राचीन नाम है? अवंतिका नाम से किस शहर का जाना जाता है? पहले प्राचीन समय में अवंतिका नाम था उस शहर का। So answer Ujjain. Second question, Bharat की कौन सी पंचवर्षीय योजना चार साल की रही? ये पंचवर्षीय योजना है लेकिन इसके बावजूद भी ये चार साल तक ही रही। ये है पांचवी पंचवर्षीय योजना। हमारे देश में किस वर्ष महिला समृद्धि योजना शुरू की गई? किस वर्ष की गई? उन्नीस सौ तिरानवे में। काबा क्यों प्रसिद्ध है? तो इसका आंसर होगा मुसलमानों का ये पवित्र स्थल है इसलिए काबा प्रसिद्ध है। या काबा किसके लिए प्रसिद्ध है, फेमस है? तो ये मुसलमानों का पवित्र स्थल है। अब इसमें से जो अवंतिका शहर वाला है ये आ, काफी टाइम ये क्वेश्चन पूछा गया है, सो इसको आप नोट डाउन कीजिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेगा, ये दोनों आप नोट डाउन कर लीजिएगा। वैसे सारे ही क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं, आप इनको नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देखेंगे, तो इसमें नेक्स्ट आएगा पोस्ट ऑफिस नाम नामक जो प्रसिद्ध किताब है इसके लेखक कौन है? तो आंसर होगा रविंद्रनाथ टैगोर। जो पोस्ट ऑफिस नामक एक किताब है, बुक है, इसके लेखक हैं रविंद्रनाथ टैगोर। राफेल लड़ाकू विमान को किस कंपनी ने बनाया? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, इसको नोट डाउन कीजिएगा। डिसॉल्ट एविएशन ने। जो राफेल है लड़ाकू विमान, इसको किसने, किस कंपनी ने बनाया? डिसॉल्ट एविएशन ने। नेक्स्ट, हमारे देश में जीएसटी किस वर्ष से लागू हुआ था? आंसर होगा 2017 से हमारे देश में जीएसटी लागू हुआ था। बंगाल की खाड़ी, अरब सागर और हिंद महासागर, ये तीनों किस जगह पर आकर एक साथ मिलते हैं? आंसर होगा कन्याकुमारी। नेक्स्ट है, एकलव्य पुरस्कार किस राज्य के द्वारा दिया जाता है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। एकलव्य पुरस्कार किस राज्य के द्वारा दिया जाता है? आंसर होगा मध्य प्रदेश। एकलव्य पुरस्कार मध्य प्रदेश राज्य के द्वारा दिया जाता है। नेक्स्ट, गायत्री मंत्र किस वेद से लिया गया है? तो आंसर होगा ऋग्वेद से। उड़न परी के नाम से कौन प्रसिद्ध है, कौन फेमस है? पीटी उषा। ये उड़न परी भी कहा जाता है, इनको कहते हैं। शांत घाटी भारत के किस राज्य में स्थित है? तो इसका भी आंसर।